तो क्या महाराष्ट्र में सत्ता का परिवर्तन होने वाला है? एकनाथ शिंदे अपने विधायकों के साथ अगर मातोश्री की तरफ चले आते हैं तो क्या महाराष्ट्र में बीजेपी को झटका लगेगा? और आखिरकार क्यों ये कहा जा रहा है उद्धव ठाकरे की तरफ से कि हमारे पास विधायकों का उतना संख्या बल तो है कि हम विधानसभा में ये प्रस्ताव रख सकें कि हम सरकार बनाने के लिए तैयार हैं। तो क्या बीजेपी और शिंदे के बीच चल रही खटपट का नुकसान अब बीजेपी को उठाना पड़ेगा? नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news और स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत महाराष्ट्र से। जैसे जैसे कई राज्यों के चुनाव नजदीक आ रहे हैं, साल 2024 का चुनाव नजदीक है, वैसे वैसे महाराष्ट्र का सियासी जो मुद्दा है वो गर्माता चला जा रहा है। महाराष्ट्र में हम ये देख रहे हैं कि एकनाथ शिंदे और बीजेपी के बीच में अनबन चल रही है। बीजेपी देवेंद्र फडणवीस को आगे बढ़ा रही है CM पद के लिए। दूसरे तरफ की तस्वीरों को हम देख रहे हैं कि उद्धव ठाकरे ये कह रहे हैं कि जो भी विधायक नाराज हैं या जो विधायक बीजेपी से खुश नहीं है वो मातोश्री चले आए। तो ऐसे में क्या शिंदे की भी वापसी होगी? हालांकि अपने दर्शकों को ये बताएं कि अगर महाराष्ट्र की विधानसभा भंग हो जाती है तो फिर समझ लीजिए कि दोबारा चुनाव होंगे। और उद्धव ठाकरे तो कह ही रहे हैं कि दोबारा चुनाव करवाकर देख लीजिए कि विधायक किसके पास कितने और किसके पास कितने नहीं हैं। तो क्या वाकई उद्धव ठाकरे अगर ये बात कह रहे हैं बहुत आत्मविश्वास के साथ कि चुनाव करवा लीजिए, तो क्या पर्दे के पीछे शिंदे और उद्धव ने हाथ मिला लिया है? और अगर हाथ मिला लिया है तो फिर समझिएगा कि उद्धव ठाकरे एक बार फिर महाराष्ट्र में कमान संभालते नजर आएंगे। और जिस तरीके से कर्नाटक में जो बीजेपी को झटका लगा ना, और यही झटका इसी तरीके का महाराष्ट्र में भी लगेगा, यानी कि जो जोड़ तोड़ की सरकार बीजेपी ने बनाई वो ज्यादा समय तक चलती नजर नहीं आएगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।